फाइनली एसिया का सबसे बड़ा सोग कुत्तर परदेश के परियाग राज में जिसे देखने के लिए हम लोग भी बाकी लोगों की तरह संगन निकल गए और वाई सेना दिवस पर होने वाले एरसो को देखने के लिए हजारों की भीड दिखाई दी इतना ज़्यादा भीड देखने के बाद एक बार मन में विचार आया कि साइध हम लोग आगे नहीं जा पाएंगे लेकिन ये एरसो साइध फिर कभी देखने को मिलता तो फिर क्या था हम लोगों ने और भी ज़्यादा उस साइध दिखाते हुए सभी लोगों के साथ आगे बढ़े और आगे जाते ही हमें दिखाई सबसे पहले वाई सेना का बोईंग सी एच फोल्टी सेबन चिनाकू हेलिकाप्टर हेलिकाप्टर की कलाबाजी देखने के बाद हम लोग और आगे गए पर इतनी ज़्यादा भीड में ये इतना आसान भी नहीं था और जहाँ पर हम लोग खड़े थे वहाँ पानी बरसात के समय में बहुत उचाई तक भरा होता है और करीब आधे खंटे तक वहाँ घूमने के बाद हमें दिखे हवा में पैरासूर से उतरते हुए जवाण जिसके बाद दूप ज़्यादा होने से हमें लगने लगी प्यास लेकिन तभी सामने आते हुए हमें दिखा इंडियन एरपोर्स का चेता खेलिकाप्टर और उसी के बाद आते हुए दिखें बोईंग एस सिस्टी फॉर अपाचे और इसके बाद दिखा हरकुलस एरक्राफ्ट फिर एंबेर एरजे वन फिप्टी फाइब और इसके बाद वाइट उंडी को सपोर्ट करते हुए आए एफ फॉर्टीन के चार फाइटर प्लेन इतना देखने के बाद हम लोगों ने भील्ड में पानी की तला सुरू की और यहां पानी पीने के बाद हम लोगों ने देखा एरफॉर्ट का हेलिकाप्टर सारंग और भी बहुत से हेलिकाप्टर यहां हवा में उल रहे थे जिसमें मैं सभी को नहीं दिखा सका हूँ